हेलो फ्रेंड्स, आज हम दो रंग का एक बेहद आसान और खूबसूरत डिज़ाइन सीखेंगे। इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। तो मैंने तेरह फंदे डाले हैं, चार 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 और एक फंदा एक्स्ट्रा एज के लिए, तो तेरह फंदे डाले हैं। डिज़ाइन पहली लाइन से ही स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर अटैच कर लेंगे। तो मैंने अपना दूसरा कलर अटैच कर लिया। अब पहले कलर के ऊन से हम दो फंदा सीधा बुनेंगे। डिज़ाइन में दोनों कलर साथ साथ चलेंगे। तो पहले कलर के ऊन से दो फंदा सीधा बुना, तीसरे फंदे में हम दूसरे कलर के ऊन से तीन फंदा बनाएंगे। एक फंदा सीधा बना लिया। अब ऊन को हम दो बार ऐसे लपेटेंगे और एक और फंदा बना लेंगे। तो हमने तीसरे फंदे में दूसरे कलर के ऊन से तीन फंदा बना लिया। अब फिर पहले कलर के ऊन से हम तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो और तीन। नेक्स्ट तीन फंदा दूसरे कलर के ऊन से, एक फंदा सीधा बुना, फिर दो फन बार हम ऐसे ऊन को सिलाई में लपेटेंगे, फिर एक और सीधा फंदा बना लेंगे। फिर तीन फंदा पहले कलर के ऊन से सीधा, फिर तीन फंदा दूसरे कलर के ऊन से सीधा, लेकिन तीनों फंदा हमें एक ही फंदे में बनाना है। एक बनाया, फिर ऊन सिलाई में दो बार लपेटेंगे, फिर इसी फंदे में एक और सीधा फंदा बनाएंगे। लास्ट के दो फंदे पहले कलर के ऊन से सीधे बुन लिए जाएंगे। तो इस तरह हमारा पहला लाइन कंप्लीट होगा। डिज़ाइन दो ही लाइन का है, तो ध्यान से देखिएगा। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है। अब इस लाइन में हमें अपने दूसरे कलर के ऊन से बुनाई नहीं करना है, पूरी लाइन हमें पहले कलर के ऊन से ही बुनना है। तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब यहाँ देखिए, ये ये फंदा और हमने जो तीन फंदे बनाए थे दूसरे कलर के ऊन से, उन दोनों को हम एक साथ ले लेंगे और यूं ऐसे पलट लेंगे। अब दोनों फंदों को हम एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अब जो हमने ये लपेटा था इसे हम खोलेंगे, लेकिन इसे हमें बुनना नहीं है। अब नेक्स्ट दो फंदा, ये दूसरे कलर का एक फंदा और पहले कलर का एक फंदा, दोनों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे। इस तरह यहाँ पे हमने तीन फंदे बनाए थे, दो फंदा बढ़ गया था और ये दोनों फंदे यहाँ पे हमारे घट जा रहे हैं, यानी जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो जा रहे हैं। फिर एक फंदा उल्टा। नेक्स्ट हमें दो फंदों को एक साथ लेना है, एक पहले कलर के ऊन का और एक दूसरे रंग के ऊन का। दोनों फंदों को एक साथ लेंगे, ऐसे पलटेंगे और फिर हम अपने पहले कलर के ऊन से इन्हें उल्टा बना लेंगे। अब चूँकि हम, हमें दूसरे कलर के ऊन से बुनाई नहीं करना है तो इसे हम ऐसे लपेटते हुए साथ-साथ ले जाएंगे। अब ये हमने जो फंदा लपेटा था इसे हम खोलेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक दूसरे कलर का फंदा और एक पहले कलर का फंदा, इन दोनों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। तो जो फंदे हमारे बढ़े हुए थे वो यहाँ पे घटते जा रहे हैं। साथ साथ हम फंदा लपेटते हुए जाएंगे क्योंकि इसे हमें वापस एंड तक ल-, साथ लाना है। अब इसे ऐसे खोल लेंगे, नेक्स्ट दो फंदे को एक साथ लेंगे, उल्टा फंदा बनाएंगे, लास्ट फंदा उल्टा। तो देखिए हमारा डिज़ाइन आपको स्पष्ट हो रहा होगा। अब फिर इन्हीं दोनों लाइनों को हमें दोहराना है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अब हम चार फंदों को पहली रंग के ऊन से सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। देखिए एक फंदा जो ये बीच में रह गया था, अब की डिज़ाइन इसी फंदे पे बनेगा। तो दूसरे कलर के ऊन से हमें तीन फंदा बनाना है, एक, फिर ऊन सिलाई में लपेटेंगे, एक बार लपेटा, एक बार और लपेटा, दो हुआ, फिर इसी में एक और फंदा, तो हमने तीन फंदे बना लिए। अब देखिए ये डिज़ाइन वाले तीनों फंदे, अब हमें इन्हें पहले कलर के ऊन से सीधा बुन लेना है। फिर चौथा फंदा, देखिए जो एक फंदा रह गया था, अब की डिज़ाइन इस पे बनेगा। तो दो लाइन का ही ये डिज़ाइन है। डिज़ाइन बेहद खूबसूरत है और बहुत ही आसान। अब लास्ट के चारों फंदे देखिए, तीन डिज़ाइन वाला और एक ये एज, चारों को हम प्राइमरी कलर के ऊन से सीधा बुन लेंगे। डिज़ाइन बेहद खूबसूरत और बहुत ही आसान है। इसे आप किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में या बच्चों के प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। अब तीन फंदा उल्टा बुनने के बाद चौथे फंदे में हम डिज़ाइन का एक फंदा साथ ले लेंगे और दोनों को एक साथ लेंगे, ऐसे पलट लेंगे और फिर दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बुन लेंगे। लपेटे हुए फंदों को, फंदे को खोल लेंगे। नेक्स्ट दो फंदों को हमें एक साथ लेना है और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेना है। तो बट बढ़े हुए फंदे यहाँ पे घट जा रहे हैं, बीच का फंदा उल्टा, साथ में हमें ऊन को लपेटते हुए जाना है। नेक्स्ट दो फंदों को एक साथ लेंगे, सॉरी ऐसे पलटेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। लपेटे हुए फंदे को खोलना है, इसे हमें बुनना नहीं है, इसे स्लिप कर लेना है। नेक्स्ट दो फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए, सॉरी पहले कलर के ऊन से उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेना है। लास्ट के तीन फंदों को हमें उल्टा बुनना है, ऊन को हम लपेटते हुए साथ लाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको डिज़ाइन स्पष्ट हो रहा होगा। दो ही लाइन का और चार फंदे का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन है। तो देखिए इसे मैंने बनाया है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.